Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आज के दिन की जो बड़ी खबरें हैं उनके बारे में। मैं यहाँ पे छह बड़ी खबरों को डिस्कस करूंगा, लेकिन दो बड़ी आप देखोगे तो जो आरबीआई की पॉलिसी आई है वो किस प्रकार की रही है और मार्केट के लिए क्या इसके अंदर आया है वो डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे Q2 जो कि क्वार्टर टू है, रिजल्ट सेशन है वो शुरू होने वाला है, किस प्रकार का रहेगा उसकी भी न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। और MCX, Bajaj Finance उसके भी हम यहाँ पे न्यूज़ आई हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। तो ये सारी खबरें हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो आपको पूरा देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको अपडेट मिलती है, सभी प्रकार की न्यूज़ मिलती है और आप हमसे वहां पे सवाल भी पूछ सकते हो, उनके जवाब भी आपको मिलते हैं। डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पे जो भी खबरें हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम जल्दी से बात कर लेते हैं कि यूएस की तरफ से क्या आने वाला है। तो यूएस की तरफ से जॉब डेटा है वो आने वाला है अमेरिका का, ठीक है। और ये कितना इंपॉर्टेंट है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है उनकी इन्फ्लेशन के बारे में जानने के लिए। तो देखो इसके अंदर तीन चीजें आपको देखनी है, ठीक है। जॉब डेटा है, आने का अनुमान है 1.7 लाख यहाँ पे नए जॉब लगने चाहिए, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे ये दो चीजें देख, देखता है मार्केट कि अगर ये मार्केट के अंदर इससे ज्यादा जॉब लग गई, ठीक है, अगर यहाँ पे ज्यादा जॉब लग गई तो मार्केट के अंदर पता लगेगा कि इकोनॉमी अच्छी हो रही है, ग्रोथ अच्छी हो रही है, इसका मतलब कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आ रही। आरबीआई जो सॉरी वहां के फेडरल चेयरमैन जेरोम पावेल हैं, उनके दिमाग में ये खटक सकता है और वो सोच रहे हैं कि यार ये तो बार बार में बढ़ के आ रहे हैं, कितना यहाँ पे हम बढ़ा रहे हैं इंटरेस्ट रेट, तो वो यहाँ पे एक नेगेटिव होगा मार्केट के लिए। दूसरी चीज, अगर ये लगभग इसी के लिए फ्लैट आते हैं तो मार्केट यहाँ पे कोई भी इसके अंदर क्या नहीं दिखाएगा, मार्केट के लिए पॉजिटिव होगा बल्कि वो, ठीक है। यहाँ पे मार्केट उसको नेगेटिव नहीं लेगा बल्कि पॉजिटिव होगा कि यहाँ पे जो सोच के चल रहा था वही हो रहा है। अगर ये 1.7 के बजाय 1.5 से लेकर के 1.6 लाख के करीबन आ जाए, ठीक है, तो मार्केट के अंदर हो सकता है कि इसको नेगेटिव, नेगेटिव नहीं लेना चाहिए, पॉजिटिव लेना चाहिए, और हो सकता है कि इसको नेगेटिव ले ले, वो एक अलग चीज है। लेकिन पॉजिटिव क्यों लेना चाहिए कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ रही है, आर वहाँ के जो फेडरल चेयरमैन है उनके लिए भी सही सिचुएशन हो जाएगी और जॉब भी यहाँ पे थोड़ा सा कम हो रही है, तो वो चीज़ है। लेकिन मार्केट के इस टाइम को देखते हुए ये चीज़ आना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि मार्केट इसको पॉजिटिव ले अगर जॉब कम लगती है तो। लेकिन इसको मार्केट ऐसे देखे कि जॉब कम लग रही है, इसका मतलब इकोनॉमी, इकोनॉमी में स्लो डाउन हो गया, तो उस चीज़ को देख करके मार्केट गिरना चाहे तो गिर सकता है। लेकिन मैंने आपको डिटेल बता दिया है कि किस प्रकार से आपको डेटा को देखना है, ठीक है। दूसरा, अब हम देख लेते हैं कि आरबीआई की जो पॉलिसी आई है उसके अंदर क्या चीजें हुई हैं, तो अपने मार्केट के लिहाज से हम डिस्कस करेंगे। तो देखो इंटरेस्ट रेट के ऊपर कोई भी चेंजेस नहीं है, जो कि हम पहले जानते थे कि इंटरेस्ट रेट के ऊपर कोई नहीं चेंज होने वाला। दूसरा, यहाँ पे अकोमोडेटिव रुख है उसको वापस लेने के पक्ष में यहाँ पे पांच सदस्य हैं, ठीक है, पांच सदस्य अकोमोडेटिव रुख को वापस लेने के पक्ष में आ चुके हैं, तो ये एक अच्छी चीज है यहाँ पे, ठीक है। दूसरी चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि इन्होंने यहाँ पे कहा है कि जो ग्लोबल यहाँ पे जो सेंट्रल बैंक है उनके इंटरेस्ट रेट को देखोगे तो वो पीक के पास में है। ये आरबीआई गवर्नर साहब बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूं, आपको पता होना चाहिए। ये वाला जो पॉइंट देखो, ग्लोबल पॉलिसी दरें पीक है, हुई हैं लेकिन लंबे समय तक ऊंची रहेंगी। ये कह रहे हैं कि पीक हो चुका है, इसका मीनिंग है कि अब इंटरेस्ट रेट बढ़ाना यहां पे बहुत बड़ी बात हो जाएगी अगर बढ़ाते हैं। पीक हो चुका है तो मार्केट के लिए ये क्लियरली संकेत हो गया कि अब यहां से ब्याज दरें नहीं बढ़ने वाली, ठीक है। अब यहां पे पॉज हो गया है, लेकिन ये थोड़े टाइम या लंबे टाइम तक चलने वाला है। ये थोड़ा सा एक सेंटिमेंट खराब है, लेकिन अच्छी चीज इन्होंने संकेत दिए हैं कि पीक हो चुका है इंटरेस्ट रेट का, अब सिर्फ यहां पे पॉज होगा और वहां से घटना शुरू होगी, ठीक है। तो ये चीज पॉजिटिव आई है। दूसरी चीज आपको देखनी है कि जो आईसीआर था, ठीक है, आईसीआरआर का था, तो यहां पे बैंकों के पास में से आरबीआई ने पैसा लिया था। अब वहां से क्या होने वाला है कि इन्होंने जो रिव्यू किया था सितंबर के अंदर, तो आईसीआरआर जो कैश रिजर्व रेशियो है, ठीक है, इंटरनल कैश रिजर्व रेशियो है, उसको यहाँ पे आरबीआई गवर्नर साहब रिलीज करने की बात कर चुके थे और उसकी जो पहल, जो रिलीज है डेट है वो है कल, ठीक है, कल यहाँ पे कल सेवन अक्टूबर को रिलीज किया जाएगा। तो मार्केट के अंदर पैसा आएगा, मार्केट के अंदर क्या होगा, पैसा आएगा, जो कि एक पॉजिटिव चीज हो गई, ठीक है। और इन्होंने यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे इन्फ्लेशन का अनुमान है वो लगभग यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ाया है। यहाँ पे सीपीआई इन्फ्लेशन को देखोगे तो ये थोड़ा सा बढ़ाया है, 6.4 किया है। और Q3 का अनुमान है, ये Q2 का है, Q3 का अनुमान है वो घटा करके 5.6 किया है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये थोड़ा इस प्रकार का ये डेटा रहता है। लेकिन आप देखोगे तो इनका एक स्टेटमेंट था शुरुआत के अंदर कि ये एक स्टेबिलिटी वाली सिचुएशन है, ठीक है। क्या है, स्टेबिलिटी वाली सिचुएशन है। यहां से बहुत ज्यादा ऊपर पॉलिसी की वो इंटरेस्ट रेट नहीं जाएंगी और बहुत ज्यादा क्या नहीं होगा, जो इन्फ्लेशन है वो भी नहीं जाने वाला है। सिंपल चीजों के अंदर कहूं तो पॉलिसी बहुत अच्छी आई है मार्केट के लिहाज से, और इसके अंदर क्लियरली चीजें समझ में आई है, तो मार्केट के लिहाज से देखोगे तो अच्छी चीज हुई है, ठीक है। तो ये पॉलिसी की मैंने आपको बता दिया है, सब कुछ एकदम क्लियर आपके सामने दिख रहा होगा। अगर आपको पढ़ना है तो ये आप देख सकते हो, ठीक है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा GST Council की मीटिंग है और कल ही होने वाली है ये GST Council की मीटिंग, लेकिन इसमें क्या होगा, ठीक है। तो इसमें होगा कि लीकर कंपनियां हैं उनको यहाँ पे थोड़ा सा राहत दी जाएगी। किस प्रकार की राहत दी जाएगी कि मोलेसेस है उसके ऊपर जीएसटी है वो 28% लगता है, तो उसको घटा करके 5% किया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे अतिरिक्त न्यूट्रल अल्कोहल के टैक्स पर भी सफाई संभव है, यानी वो भी घटाया जा सकता है। तो ये लीकर कंपनियों के लिए अच्छी चीज हो सकती है अगर जीएसटी घटता है तो। दूसरी चीज, बैंक गारंटी है उसके लिए भी जीएसटी लगाने की तैयारी की जा रही है, और बैंक गारंटी है उसकी रकम के 1% के कमीशन पर 18% जीएसटी लगाया जा सकता है। तो ये एक नेगेटिव चीज है, ठीक है। इसके साथ में ये अब जरूरी नहीं है कि ये होगा ही होगा, लेकिन ये चीजें हो सकती हैं। तीसरा, मिलेट्स के ऊपर यहाँ पे जीएसटी है वो घटाने की बात हो रही है। अभी आप देखोगे मिलेट्स को यहाँ पे बढ़ावा दिया जा रहा है हर जगह, तो इनके ऊपर जीएसटी को 18% से घटा करके 12% करने की बात हो रही है। और अगर मिलेट्स का आटा कोई लेता है खुले के अंदर तो उसके ऊपर क्या है, जीएसटी नहीं लगेगा, ये भी चीज हो सकती है। इसके बाद में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर बैटरी लगती है उसके ऊपर जीएसटी कम नहीं किया गया है या कम नहीं किया जाएगा, इस प्रकार की न्यूज़ आ रही है। अब देखना होगा कि ये क्या होने वाला है, क्यों नहीं घटाया जा रहा वो भी देखेंगे। लेकिन फिटमेंट कमेटी ने जीएसटी कटौती की मांग नहीं मानी, ठीक है। जो जीएसटी की कटौती की मांग कर रहे थे कि ईवी के ऊपर जो बैटरी लगती है उसके अंदर जीएसटी है वो कम होना चाहिए, और जो अभी आप देखोगे तो 18% जीएसटी लगता है, ठीक है, तो उसको कम करके यहाँ पे पाँच परसेंट लाने की बात की थी कि जीएसटी कम लाना चाहिए, उससे यहाँ पे ईवी को बढ़ावा मिलेगा। लेकिन फिटमेंट कमेटी, कमेटी है वो नहीं मान रही है। उनका कहना है कि जो लिथियम आयन बैटरी है जो कि ईवी में लगती है वो सिर्फ इलेक्ट्रिक यानी व्हीकल के अंदर ही नहीं लगती, वो मोबाइल के अंदर भी लगती है और बहुत सारी चीजें हैं उनके अंदर भी लगती है। तो अगर हम ये करेंगे तो उनके ऊपर भी इंपैक्ट जाएगा, जो कि काफी बड़ा मार्केट है, तो ठीक है, तो वो चीज यहाँ पे होने वाली है। और एक बड़ी चीज तो वो है ही है कि ऑनलाइन गेमिंग जो इंडस्ट्री है उसके ऊपर रेट्रोस्पेक्टिव तरीके से जीएसटी लगाया गया था, बहुत सारे नोटिस जारी किए गए थे, जित इतने यहाँ पे डिमांड की गई थी जितने की तो कंपनियां भी नहीं है। तो वो चीज भी देखना होगा कि इसके ऊपर क्या यहाँ पे सरकार जो समझौता है वो करती है, क्या ये चीज होने वाली है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, क्या डिसीजंस आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आप वीडियो को यहाँ पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल सके। ये सब जो भी न्यूज़ आती हैं हम वीडियो बना करके डाल देते हैं। इसके बाद में MCX के ऊपर खबर आई है कि MCX ने यहाँ पे तीन अक्टूबर को नया जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है वो लॉन्च करने की बात की थी। और ये जो MCX के लिए बहुत अच्छी चीज़ है कि ये नए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर शिफ्ट हो जाए, क्योंकि ये जो अभी तक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज करता है वो 63 मून का, ठीक है, 63 मून का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, जो कि यहाँ पे क्वार्टर का, एक क्वार्टर का सॉफ्टवेयर का चार्जेज है वो 125 करोड़ रुपए लेता है, ठीक है। क्या लेता है? 125 करोड़ रुपए सालाना। देखोगे तो 450 करोड़ रुपए क्या ले लेता था वो, सिर्फ सॉफ्टवेयर के ही ले लेता था। अब कंपनी है वो 500 करोड़ रुपए कमाती है साल के अंदर, तो उतना तो यहाँ पे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का ही चार्ज ले लेता था। तो इन्होंने यहाँ पे टीसीएस के पास अप्रोच की और टीसीएस से सॉफ्टवेयर बनाया है, जो कि टीसीएस ने बना करके दिया है वो सस्ता ही है, ठीक है, सस्ता ही सॉफ्टवेयर है और अच्छा भी है। तो इसको लॉन्च करने वाले थे थर्ड अक्टूबर को, लेकिन सेबी ने यहाँ पे मना कर दिया था कि यहाँ पे मद्रास हाई कोर्ट के अंदर इनके ऊपर कोई एक केस चल रहा था। लेकिन अब आपको बताऊं कि आज न्यूज़ ये आई है कि जो टेक्निकल कमेटी है सेबी की, सेबी के पास में एक टेक्निकल कमेटी है जो इस सॉफ्टवेयर की जांच कर चुकी है और उसने यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है कि इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इनको हिदायत दी गई है कि अब जो नया ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है उसको भी यूज करो, लेकिन कुछ टाइम के लिए पुराने वाले को भी साथ में लगा के रखना है ताकि प्रॉब्लम ना हो। तो अब यहाँ पे चांसेस हैं पूरे पूरे कि MCX नए ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर शिफ्ट हो जाए। और एक बार ये शिफ्ट हो गया ना तो इसके जो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि कंपनी कितना कमाती है, 500 करोड़ रुपए सालाना, और यहाँ पे कंपनी दे कितना देती थी सॉफ्टवेयर का, साढ़े चार सौ करोड़ पांच सौ करोड़ ही दे देती थी, ठीक है।
इतना तो वो वापस सॉफ्टवेयर के ही दे देती थी। तो यहाँ पे देखोगे तो नया सॉफ्टवेयर जो है वो टीसीएस ने बना करके दिया है, जो कि बहुत किफायती है इसके लिए। तो अब इनकी ग्रोथ होगी, ठीक है। अब MCX के नए दिन आने वाले हैं, तो इस चीज को ध्यान में रखना अगर ये होता है तो। अब Bajaj Finance की यहाँ पे देखोगे तो Bajaj Finance के अंदर बहुत अच्छी तेजी बनी, और क्यों बनी? क्योंकि क्यूआईपी के जरिए 8800 करोड़ रुपए यहाँ पे जुटाने की मंजूरी मिल चुकी है और बजाज फिनसर्व है उसको वारंट्स जारी करेगी कंपनी, और यहाँ पे उसके अंदर भी क्या होने वाले हैं, पैसे आने वाले हैं। तो इसको चलते हुए क्या होने वाला है, दोनों के अंदर एक तरीके से क्या हुआ, एक कैपेक्स बढ़ गया और एक तरीके से इनके अंदर यहाँ पे पैसे आ गए। तो ये सारी चीजें हैं जो ऑपरेटिंग, जो चीजें ऑपरेट करने के लिए जिनको चाहिए वो सारी कॉस्ट इनके पास आ गई, और यहाँ पे ये जो लोन डिस्पर्स करते हैं उनके लिए भी इनको प्रॉफिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो इस कंपनी के लिए Bajaj Finance और बजाज फिनसर्व दोनों कंपनियों के लिए अच्छी न्यूज है। अब इसके बाद में यहाँ पे आपको मैंने बताना बताना चाहूंगा कि Q2 result season शुरू होने वाला है, जो कि मंडे से शुरू होगा, और मंडे यानी 9 अक्टूबर को, ठीक है, 9 अक्टूबर से यहाँ पे Q2 के रिजल्ट्स हैं वो जारी हो, जारी होंगे। और सबसे पहले यहाँ पे आईटी सेक्टर के रिजल्ट्स जारी होते हैं। अब आपको मैं थोड़ा सा इसका ओवरव्यू देना चाहूंगा कि ये जो रिजल्ट्स है ना इस Q2 के भी, वो कंपनियों के लिए बहुत अच्छे होने वाले हैं, ठीक है। बहुत अच्छे होने का मतलब ये नहीं है कि अच्छे आएंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ये आपको देखना है कि कंपनियां किस प्रकार से परफॉर्म कर रही हैं, उनकी मार्जिन्स किस प्रकार के आ रहे हैं, सेल्स रेवेन्यू किस प्रकार की आ रही है, उनको प्रॉफिट किस प्रकार से इंक्रीज हो रहा है। ये कंपनियों के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। आने वाले क्वार्टर्स का रिजल्ट्स भी अच्छा होने वाला है। तो आपको बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जो आपके पोर्टफोलियो में है, बहुत सारी कंपनियां हैं, देखना है उनको कि किस प्रकार के रिजल्ट्स आ रहे हैं। अगर कंपनियों की परफॉर्मेंस डाउन हो रही है तो यहां पे खराब हो जाएगा। लेकिन एक कंपनी के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, जोमेटो, ठीक है। जोमेटो को आपको देखना कि यहां पे बहुत सारे क्वार्टर से ये बहुत ज्यादा लॉस कर रही थी, ठीक, क्या, क्या कर रही थी लॉस। और Q1, ठीक है, Q1 यहाँ पे FY 24 के अंदर, यानी जो पिछला क्वार्टर था उसके अंदर इसने 2 करोड़ रुपए का प्रॉफिट किया था। अब इस क्वार्टर में देखना होगा कि ये कंपनी अगर 2 करोड़ रुपए का भी प्रॉफिट कर लेती है या 2 करोड़ से थोड़ा सा भी ऊपर कर लेती है तो इस कंपनी के यहाँ पे री रेट होंगी और यहाँ पे बहुत अच्छा यहाँ पे जो स्टॉक्स है वो ऊपर जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये एक टर्न अराउंड बन जाएगा। इस सेगमेंट की जितनी भी कंपनियां हैं, पहला ऐसा स्टार्टअप होगा जो प्रॉफिटेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और भी बहुत सारी कंपनियां आएंगी जिनके बारे में हम डिस्कस करते रहेंगे कि किस प्रकार के रिजल्ट्स आए हैं, तो हमारे साथ बने रहिएगा। और ये जो एनालिसिस का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.